नमस्कार किसान हुई आज की इस वीडियों बात करेंगे खीरा की खेती की संपुर्ण जनकारी किसान भी हो खीरा की खेती करने के लिए जितने भी जनकारी होती है सबी पॉइंट पे बात करेंगे जैसे कि पहली पॉइंट खीरा की खेती करने के लिए उप्यूक्त मिट्टी कैसी होनी चाहिए दूसरी बात करेंगे खीरा की खेती करने के लिए जलवाय कैसी होनी चाहिए तीसरी बात करेंगे खीरा की खेती करने के लिए तापमान कितना होना चाहिए उसके बात करेंगे खीरा की खेती की तैयारी किस परकार से करें उसके बात करेंगे खीरा की खेती करने के लिए कौन कौन सी उन्नत किसमे लगाए जिसकी पैदावार सबसे ज़्यादा है और सबसे महत पूर्ण पॉइंट की खीरा की खेती करते समय कौनसी खा देवं कौनसी उर्वड़क डाले कितनी वर्सी चाहि करे खीरा की खेती में निराई गुराई कैसे करे ये सब ही जनकारी आपको मीलेगे तो चलिए किसान भी वी वीडियो को सुरू करते हैं तो पहले हम बात कर लेते हैं खीरा की खेती करने के लिए उप्यूक्त मिट्टी के बारे में तो किसाम भी बता दे कि खीरा की खेती करने के लिए किसी भी उपजाओ भूमी में की जा सकती है जिस भी भूमी में कारवानिक पदारत की भरपूर मातरा पाई जाती है अच्छे उत्पादन आपको मिलेगी लेकिन फिर भी अगर बात करें कि सबसे जो अच्छा मिटी हो कौन सा है खीरे की खेती करने के लिए तो बलूई दूमट मिटी जो होती है ने किसान भी ये खीरे की खेती के लिए काफी उफ्युक्त मिटी है क्योंकि इस मिट्टी में खीरा के विकास काफी जल्द होती है एवं खीरा की उत्पादन भी अन्य मिट्टी की मुकाबले थोड़ा जादा होती है बात करें कि खीरा एक खेती के लिए जलवाईव कैसी होनी चाहिए तो फिसान भी जलवाईव की बात करें तो खीराईव की खेती आप किसी भी मौसम में किजिए बारिश के मौसम, गड़मी की मौसम और सरद के मौसम इन सबी मौसम में की जाती है लेकिन बात करें इसकी भूमी के लिए जलवायों तो सीतोसन और समसीतोसन जलवायों खीरे की खेती के लिए उप्यूप तो माना जाता है जबकि अगर हम बात करें खीरे की खेती अगर कर रहे है तो खेत का पीचमान कितना होना चाहिए तो अगर आपकी भूमी का जो पिछ मान है 6-7 के बीच का है, वो काफी अची पिछ मान है, तो आप खीरे जी खेती असानी से कर सकते हैं, किसी परकार की दिक्कत नहीं है अगर बारिश की मोशामी खेती कर रहे हैं आप तो ऐसी भूमी का चुनाव करें जिसमें पानी जल भराग की समस्या बिलकुल भी ना हो किसान भीयो नहीं तो बर्सात में काफी ज़्यादा बारिश होती है जिसे फसर को काफी नुकसान होता है और खीरे टो फिलों खितिआओए, तो खेत की तैयारी किस वरिकार से कड़ें, और त्यारी करते समय कोन-कोन सी खात देना जरूरी है, जिससे ही खीरा की अच्छी बिकास होती रहें तो खीरा की फसल करने से पहले खेत को तयार करने के लिए उसको अच्छी से आपको क्या करना है गहरी जुताई करनी है गहरी जुताई करते हैं तो जो भी फसल की पहले वाली फसल की जो अफसेस पदार्त है वह बिल्कुल नस्ट हो जाती है उसके बाद बात करें में इसमें कि जो मुझूद पुरानी फसल हो अपसेस तो हो ही जाती है उसके बाद आपको क्या करना है जब आप खेत की त्यारी कर रहे है तो आपको सड़ी हुई गोबर की खाद यह प्राकिर्टिक खाद होती है जिसे आपको देना खेतों में बहुत जरूरी होती है आप सड़ी हुई प्रास नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है उसमें सिचाई कर देना है सिचाई करने का बाद अगर आप कुछ दिनों के बाद फिर से खेत की जुटाई करते हैं तो मिट्टी जो है काफी जादा फुरूरी हो जाती है उसके बाद आपको क्या करना है आपको बेड तयार क आना है बेड के उपर आप लगाते हैं तो जो भी बारिस में पानी होती है वर्षा का वेड के नीचे वाले हिस्षों में रह जाता है इससे आपको खीरा की फसल को कोई भी परकार की नुपसान नहीं होता है और हम बात करेंगे खीरे की बीज की रुपाई का सही समय और तरीक खीरे के फसल अलग-अलग जलवाई की साबसे अलग-अलग समय पर की जाती है जैसे कि आप उत्तरी छेत्रों में बराते हैं भारत के तो आप इसकी जो भुआई है फरवाडी से नॉंबर तक कर सकता है किसी परकार की दिक्कत नहीं है अगर परवत ये छेत्र में है आप अ पर दिलेदें इपरात कि बांदें